हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर आपके अपने YouTube channel eteacher में। दोस्तों, बात करने वाले हैं कुछ ज़रूरी जानकारी, कुछ ज़रूरी सूचनाओं से संबंधित, और वो ये है कि गवर्नमेंट ऑफ राजस्थान ने फाइनेंस डिपार्टमेंट ने ऑर्डर जारी कर दिए हैं DA को लेकर। पहले भी आपको हमने सूचित किया था जिसमें सरकार जारी करने वाली थी ऑर्डर, और ऑर्डर अब जारी हो चुका है। 27 मार्च को गवर्नमेंट ऑफ राजस्थान ने DA को लेकर बड़ी खबर दी है कर्मचारियों के लिए। तो राजस्थान के कर्मचारियों का जो DA है वो इंक्रीज़ कर दिया गया है 5%, यानी 12% से अब 17% DA मिलेगा और ये एफर्ट होगा 1 जुलाई 2019 से। तो चलिए सबसे पहले तो DA को लेकर कुछ महत्वपूर्ण बातें कर लेते हैं और उसके साथ ही आपको जानकारी देंगे work from home से रिलेटेड जो शाला दर्पण प्रभारी है, जो प्रभारी है उनके क्या काम है उससे संबंधित। तो सबसे पहले DA को लेकर बात कर लेते हैं, कुछ जरूरी जानकारी है। तो DA जो बढ़ चुका है कर्मचारियों के लिए वो बढ़ेगा आपके मार्च 2020 की जो सैलरी में दे है और अप्रैल 2020 से लागू व नगद दे होगा। इसके साथ ही एक सात दो हज़ार उन्नीस से ये जो DA लागू है और उनतीस फरवरी 2020 तक का जो अंतर है, यानी जुलाई से लागू होगा और उनतीस फरवरी तक मिलेगा, उसकी जो अंतर राशि है उसको जीपीएफ में पेंशन फंड में जमा कर दी जाएगी। और जुलाई 2019 से फरवरी 2020 तक का एरियर है जो 1 अप्रैल के बाद ही बनेगा। इसके साथ ही एनपीएस के जो कर्मचारी है हमारे, उनको जुलाई 2019 से फरवरी 2020 तक का जो एरियर होगा वो एनपीएस के रूप में कटेगा। पहले तो 10% एनपीएस भी कटेगा और शेष 90% जो है एनपीएस कर्म, जो कर्मी, कर्म, कर्मचारी है उनको 90% कैश मिलेगा और यह भी एरियर है जो 1 अप्रैल 2020 के बाद बनेगा। तो DA को लेकर तो अच्छी खबर है कि कर्मचारियों का DA बढ़ा दिया गया है और ये जुलाई 2019 से लागू कर दिया गया है, जैसा कि ऑर्डर में लिखा हुआ है। तो इस तरह से DA तो बढ़ा दिया गया है। अब बात कर लेते हैं कुछ ज़रूरी जानकारी। तो वो ये है कि शाला दर्पण के ऊपर अभी वैसे work from home का जो आदेश जारी हुआ है कर्मचारियों के लिए, ऐसे में शिक्षा निदेशालय से आदेश आए हुए हैं जिसमें यह भी कहा गया है कि जो शाला दर्पण प्रभारी है वो इस समय जो कार्मिकों के संस्थापन सूचना है डाटा को ऑनलाइन करें, संशोधित करें उस रूप में, तो कैसे करना है उससे संबंधित बात कर रहे हैं इस वीडियो में। इस तरह का एक परफॉर्मा भी आया है जिस एम्प्लॉय के कुछ भी प्रॉब्लम है, एम्प्लॉय आईडी है या कोई नाम में करेक्शन कराना, उससे संबंधित ये डिटेल है जिसमें आपके विद्यालय का ये प्रपत्र दिया हुआ है, आपको भरकर देना है, जिसमें विद्यालय का नाम, ब्लॉक, यूडाइस कोड, संस्था प्रदान के मोबाइल नंबर, दिनांक, क्रमांक, इस तरह से आपको ये फिल करनी है। और शाला दर्पण जो एम्प्लॉय आईडी है या कार्मिक के नाम में संशोधन करना, डिलीट करना, इससे संबंधित जानकारी अगर आप करवाना चाहते हैं तो घर बैठे शाला दर्पण प्रभारी को ये काम करना है छुट्टियों के दौरान, जिसमें कर्मचारी की आईडी, एम्प्लॉय आईडी है, उसके जो भी संशोधन करवाना वो इस तरह से दे देगा। जैसे कार्मिक का नाम है, उसकी शाला दर्पण आईडी क्या है, एम्प्लॉय आईडी क्या है और क्या गलती है उसका है, एसआईपीएफ पर जारी एम्प्लॉय आईडी सही है यानी उसका नाम क्या है, ज्वाइनिंग डेट है, प्रेजेंट में, इस प्रकार है ये परफॉर्मा। और शाला दर्पण पर मेरी संस्था के किसी भी कार्मिक एम्प्लॉय आईडी, कार्मिक नाम में आवश्यक संशोधन अथवा डिलीट करवाए जाना मेरी स्वयं की जिम्मेदारी पर होगा और भविष्य से उत्पन्न किसी भी प्रकार के विवाद वैधानिक कार्य के लिए मैं स्वयं जिम्मेदार या उत्तरदायी रहूँगा। हस्ताक्षर संस्था प्रधान। ये संस्था प्रधान के द्वारा जारी किया जाएगा जिसमें सील लगेगी और ये कर्मचारी के रूप में दिया जाएगा उप निदेशक राज्य शाला प्रकोष्ठ जयपुर को, यानी कि कर्मचारी से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम है इस तरह के भर के देना है। संस्था प्रदान संस्था प्रधान है उसकी ओर से दिया जाने वाला एक प्रपत्र है जिसमें कर्मचारी से रिलेटेड जो भी सूचनाएँ हैं वो हमें बतानी है और ये किस तरह से करना है वो भी इसमें दिया हुआ है प्रोसेस। जैसे कि समस्त जो कार्मिक है विद्यालय के अंदर संस्था प्रधान जो डाटा है उसको ऑनलाइन चेक कर त्रुटिपूर्ण है अगर उनको संशोधित करवाएँगे और संशोधन प्रपत्र जो बताया आपको ये देना है संस्था प्रधान के थ्रू। अब कार्य का विवरण ये है कि जो संस्था प्रधान है, शाला दर्पण प्रभारी है, अपने विद्यालय व अधीनस्थ जो विद्यालय उसमें कार्यरत जितने भी कार्मिक हैं उनकी निम्नलिखित संस्थापन सूचना है उसको प्रपत्र थ्री यानी लॉ कार्मिक प्रविष्टि में चेक करेंगे और त्रुटिपूर्ण होने पर उनको संशोधन भी करवाएँगे। ये मुख्य कार्य है घर पे रहते हुए। अब शाला दर्पण पर कार्मिक का नाम है, उसकी एम्प्लॉय आईडी है, वर्तमान पद है, ये सब चेक होगा। इसके साथ ही उसके फ़ोन नंबर, कार्मिक की जन्मतिथि है, ये सब देख लें कि क्या क्या करेक्शन है या सही है। संशोधन की प्रक्रिया इस प्रकार रहेगी कि कार्मिक के जो नाम है, एम्प्लॉय आईडी है, वर्तमान पद में संशोधन तो निम्न प्रक्रिया को अपनाया जा सकता है, जिसमें सबसे पहले तो है कि संस्था प्रधान या शाला दर्पण प्रभारी विद्यालय के लॉगिन से प्रपत्र ठीक खोलेगा, जिसमें लॉग कार्मिक प्रविष्टि को डाउनलोड कर लेगा या स्क्रीनशॉट के द्वारा विद्यालय के कार्मिकों की जांच उनको व्हाट्सएप पर प्रेषित करेंगे। संस्था प्रधान देख लें और उनके नाम, एम्प्लॉय आईडी, वर्तमान पद, फ़ोन नंबर, जन्मतिथि उनको चेक कर किसी भी प्रकार के संशोधन की स्थिति में अवगत कराने का निर्देशित करें। पहला काम यही है कि पहले संस्था प्रधान इनको चेक कर ले प्रपत्र थ्री को के कार्मिकों की डिटेल है सही है या नहीं। फिर किसी भी कार्मिक के द्वारा किसी भी प्रकार के संशोधन के लिए कहे जाने पर पत्र के साथ दिए गए एक संशोधन प्रपत्र जो आपको दिखाया है उसमें उसको सूचनाएं भरनी है और इसको ईमेल आईडी पर प्रेषित करना है। ध्यान रखें ऑनलाइन। माध्यमिक शिक्षा के कार्मिकों के फ़ोन नंबर, जन्मतिथि के को विद्यालय लॉगिन से ही सही किया जा सकता है, ध्यान रखें। और जो प्रारंभिक शिक्षा के कार्मिक हैं उनको एम्प्लॉय आईडी, फ़ोन नंबर, जन्मतिथि को पीओ विद्यालय लॉगिन से सही किया जा सकता है, यानी कि आप पीओ के थ्रू करवा सकते हैं प्रारंभिक शिक्षा के कर्मचारी एम्प्लॉय आईडी, फ़ोन नंबर या जन्मतिथि। इसके साथ ही कार्मिक के नाम में अगर संशोधन है तो दसवीं कक्षा की मार्कशीट की प्रति व एम्प्लॉय आईडी में संशोधन के प्रस्ताव के साथ एम्प्लॉय आईडी में कोई करेक्शन तो पे मैनेजर से ऑनलाइन प्राप्त जो पे स्लिप है या एसआईपीएफ से जो ऑनलाइन प्राप्त एम्प्लॉय आईडी के प्रूफ होते हैं उनको साथ में भेज सकते हैं। इसके साथ ही माध्यमिक शिक्षा के कार्मिकों के लिए जो ईमेल आईडी जारी की गई है जिसके ऊपर आप संशोधन के लिए दे सकते हैं, जिसमें Bikaner S D at the rate Gmail dot com या आर एम एस ए यानी Ramsa C C R at the rate Gmail dot com पर भेज सकते हैं। अब प्रारंभिक शिक्षा के जो साथी हैं, कर्मचारी हैं, अपने अधीनस्थ विद्यालय कार्मिक जो है संशोधन के लिए भेजेंगे वो होगा D I R E L E L E S H A D A R S H A N यानी डायर डायरेक्टर का होगा ये Shala Darshan at the rate Gmail dot com. यहाँ इसमें दूसरी भी एक वैकल्पिक दी गई है जिसमें है आपके Raj S S A Shala Darshan dot at the rate dot Gmail dot com. तो इस तरह से अगर हमारे विद्यालय में कार्यरत किसी भी कर्मचारी के इस तरह की है, यानी उनके नाम में, एम्प्लॉय आईडी में, फ़ोन नंबर, कार्मिक जन्मतिथि में अगर कोई त्रुटि है, उसको संशोधन करवाना तो है, तो इस तरह से प्रपत्र ये संस्था प्रधान से जारी किया करना है और इसको भरकर जो है हमें संबंधित जो विद्यालय की या सॉरी माध्यमिक शिक्षा या प्राथमिक शिक्षा जो भी कार्मिक है, जो आईडी दी गई इस पर फॉरवर्ड करना। इस तरह से हम ये घर बैठे अभी ये काम कर सकते हैं। तो work from home के लिए ये सुझाव दिया गया है कि ऐसे कर्मचारी की वैसे ही समस्या आ रही तो इसको सॉल्व किया जा सकता है। तो ये था पूरा प्रोसेस और जानकारी। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। Thank you for watching our channel e teacher.